नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस वाली दियो और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन शिवात करेंगे खबरों की बड़ी खबर लखनों से मिल रही है बतादें की लखनों में समादवादी पार्थी का दो दिवसे सम्मिलन कल से शुरू होनी जा रहा है आपको दादें की कल सपा राज्य और रास्ट्रिय का ग्यारवा सम्मिलन करेगी है सम्मिलन लखनों के रमाबाई अंबीटकर मैदान में आजुत किया जाएगा ये सम्मिलन पांच साल बाद हो रहा है जिसमें सब भी नए अध्यक्षों के नाप पर चर्चा हो सकती है साथी पार्टे की रूप रेखा भी तै की जाएगी तो ये पूरी तयारी सपा ने कर ली है आपको दादें की दो हाजार चौबस के मद्दे नजर ये तयारी सपा कर रही है दो दीवसे सम्मिलन कल से शुरू होने जा रहा है राज्य और रास्ट्रिस तर पर ये ग्यारवा सम्मि पार्टे की आगे किस तरह से काम होगा इसकी रूप रेखा भी तै की जाएगी सुप्रीम कोट ने ताज महिल के 500 मीटर के दारे में सभी विफसाइग गतिविध्यों को ततकार रोपनी का आदेश तियार शुरू अदालत ने आगरा विकास पादिकरण को सके नर्देश का रूपालन सुनरशित करने के लिखा है सुप्रीम कोट के सादिश के बाद वेबसाइग करने वाली दुकानदारों में खलवली मची हुई है शृष अदालत का यादिश दुकान मालिकों के एक सम्हू के आवेदर पर किया गया जिनने 500 मीटर के दारे से बाहर जगा आवन्टित की गई है इस पैसले के बाद आप हर्दोई में बीते 10 अगस्त को जम कर बवाल हुआ था मामली में नगर पंचाथ के पूरवध्यक श्रपानेता समेट पाच नामजद आरोपियों पर केस दर्श किया गया इसके अलावाद 200 अग्यातों के खिलाव भी घर में घुसकर बवाल और फारिंग करने के आरोप में रिपोर्टर्ज हुई थी अर्दोई के पुलिस अधिक्षक राजेश्टिवेदी समेट पुलिस विभाक के आलारिकारी पाली कस्पे में पहुँचे इस्तिती को देखते हुए कई ठानों की पुलिस स्पोर्स को भी तैनात किया गया था दरसल पाली कस्पे के मुहला इमा चौक की इस धेश्वरी दस्तोर्गी के घर पर मोनले के फारुक और मुन्ना समित का इन लोगों ने तमंचे के साथ घुसकर गाली का लौच के और जान से वालने की दहम कि थी इसके बाद एक विशेश्वर्थ के लोगों ने हिंदू परिवारों के उपर पत्राप किया थ अब ऐसे में जानकारी में रही है कि इन सभी आरूपियों पर रासुका लगाने की तयारिया हो चुकी है कि दिनाम के दस आठ दोजार वाइस को फ्रना पाली में एक घटना हुई थी जिसमें कुछ यूवक एक दुछ यूवक के ख़र में हमें अबलत्रता करी और उसी के दवरान एक मुल्जिम मुन्ना और शेहनवाज का एक विडियो बारे लगा जिसमें दुनों हाथों में व पथाओ किया गया और भी तमाम घटनाएं की गएं कि सहारनपुर में सिद्वपीट मा शाकुंबरी देवी मंदिर परिसर में शारदे नवरात्रों पर लगने वाले मेले का उद्खाटन पूज आश्रा के बाद प्रदेश सरकार के राजर मंत्री जस्वन सिंग सेली ने फ पीता काट कर और नाजी रपोर्ट कर मेले का उद्खाटन किया आपको तादे कि खरनन माफिया हाज इकबाल और फुबाला की लोकल उनिवरस्टी में यम्ना नगर निवासी करम जी सिंग ने सेट्रिंग का काम किया था जिसके लिए हाज इकबाल ने लगफ़क एक करोड रुपे किराया और लगफ़क पांच करोड रुपे का समान लिय और कारवाई करते वे करोड रुपे के समान के भी लिकब दिखी है। कि अधर बादाश करें लिए हैं जो प्रेशराइज करें लिए वो ब्लॉक में गई थी किसी साइन के मामिले से साइन करवाना तब पुरानी पेंशन को लेकिए। किसा ने विदि विधान से भैस के बच्चे का मुंडन संसकार किया। साथी करीब तीन सो लोगों को दावत भी दी। अलाके में भैस का मुंडन संहारों हर किसी की सुपान पर है। इसको लेकर आयो जो किसाइन ने बताया कि किस्तान प्रमोज शिवास्तव ये कहते हैं कि उसकी भैस से होने वाले बच्चे दो चार महीने में खत्म हो जाते थी। इससे काफी समय से वो इसे लेकर परिशान था तो उसने गाओं में ही देवी मा के मंदिर में मनत मांगी थी कि पढ़िया जीवित रही तो आपके मंदिर में मुंडन करानी आएंगे इसके बाद उसने मुंडन संसकार किया और करीब तीन सो लोगों को दावत दी। और संभल से बड़ी ज्वान कारी जोहां मासुम से रेप के बाद मिट्टी का तेल छुड़क कर रेप पिड़ता की आग लगा कर हत्या करने की कोशिश की गई थी और केस में रेपिस्ट हत्यारे को पॉर्फुर एट ने दोशनी मानते हुए आजीवन कारावास और 20,000 की सजा सुनाई मामला हर्जरत नगर गड़ी थाना शित्र का है जहां 11 साल की मासुम को बंधद बनाया गया उसके बाद परोस के ही युवक ने रेप किया और विट्टी का तेल डाल कर आके हवाले कर दिया था आपको तादें कि 2019 से ये केस बॉक्स कोट में चल रहा था जहां ADJ बॉक्स कोट ने युवक को दोशी मांते विए उसे आज इवन कारावास और बीस हजार रुपे की जर्माने की सजा सुनाई फैसले के दोरान पिड़ता मुर्थका की मा और बेहन भी अदालब में मौजूद रही वहीं अभी योजन पक्ष ने कोट के फैसले के खिलाब फाई कोट में अपील करने की बात भी गही है खाना नखासा का मामला था एक बिना पिता की बच्ची जिसकी मात्र 11 साल उमर्टी उसकी माँ और बहन हैं यह उस समय जो है डॉक्टर की आँ दवाई लेने के लिए गई ही थी एक अकेली बच्ची थी तो घर में यह जो अभियुक्त है जिशान सनोफ अक्रम निवासी सिर और इतने पर ही नहीं रुका यह एक बार रेप करने के बाद यह दुबारा आया और कि मैं दुबारा तेरे साथ रेप करूँगा बच्ची चीख रही थी चला रही थी और उसने पुलिस की उसको धंकी दी और इतने में मावी आ गई जो यह है यह चश्मदीत गवा है तो उसको यह लगा कि यह जो है अब तो मेरी बात फुली गई तो वहीं पर मिट्टी का तेल जो है रखा हुआ था उसमें मिट्टी का तेल डालके उस बच्ची को उसको जला दिया उत्रप्रदेश सरकार के मतस्य वहाग मन्वरी और निशाद पार्टी के रास्टे अथिया अच्छी डॉक्टर संजर निशाद बस्ती पहुंचे और मंडली कारकरता सम्मेलन को संबूर्द किया मीरिया से मखादिव होते हुए उन्होंने उपरकाश राजपर पर तंच कसा उन्होंने कहा कि राजपर भाईया को समझना तो बहुत कठिन है राजपर भाईया का पैर एक जुगा नहीं रहता विजुपी के साथ थे तो हीरो हो गए फिर सलाकार निउक्त कर दिया गया सब्सक्राइब कर दिया कि इस पार्टी के लिए अपने अधर के अंदर जो दोड़ फोड मचा हुआ है पहले उसे थम्हाले आगरे की दिवानी परिसर में घुसकर 21 साल पहले पुलिस बन ने जुमकर लाठी चार्ज किया जुसमें दरजणों दिवक्ता वादकारी और न्यायक कर्मचारी ठायल हो गए थे पुलिसन दिवानी परिसर में मौझूद दिवक्ताओं पर बरबरता पूल तरिकी से लाठी अमरसाई थी जुसके विरोध में सुम्हाल को दिवक्ताओं ने काला दिवस मनाया साथी दिवानी परिसर में जुलूस निकालकर विरोध प्रदर्शन किया इतरान स्टांप वेंजर से लेकर टायप पिस्ट तक ने काम बंद रखा दिवक्ताओं ने दोश्यों कराफ एक साल बाद की कोई कारवाई ना किया जाने पर आक्रोश्य किया अब इठीक है पुलिस अधिक्षक डॉक्टर इलामरन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है दरसल पुलिस अधिक्षक का सेविल ड्रेस में वो दौरे पर थे और इस तोरान अंतू रोड पर बाइक पर सवाल ट्रिपलिंग जो लोग कर रहे थे उसको पुलिस अधिक्षक डॉडा कर लिया जिसके बाद उनका वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ देखे यूभी सरकार का प्रियारिटी में रहते है महिला बच्चों का सुरक्षा इसी करम में मिशन शक्ति का अभियान ही चल रहा है आज आज एंटी रोमियो स्कॉर्ड महिला तान चेकिंग के द्वारान कुछ कम अमोर का लड़के हैं वो बिना मतलब वहां गूम रहे थे इन लोग को पकड़के बूचाज किये थे पूचता के बाद कुछ संदिक्ष लगाए और लोगों का आगे कारवाई करने के लिए ताने बेढ़ जा गया है तो अमेजी के तस्वीरें आप देख रहे हैं आपको तादे कि यहाँ पर एक वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है खुद अमेजी के पुलिस अधिक्षक दॉक्टर रिलामरन का एक वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हुआ पुलिस अधिक्षक सिवल ड्रेस में पैदल गश्त कर रहे थे इस तोरान अंतरोर कर बाइक पर सवार ट्रिप्लिंग कर रहे हैं लोगों को पुलिस अधिक्षक ने पकड़ लिया उसके बाद उनका चालान भी किया गया है वीडियो तेजी के साथ सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है तो में ची के तस्वीरियां आप देख सकते हैं पुलिस अधिक्षक पैदल भ्रमन पर थे तभी आचानक बाइक पर तीन युवा जो हैं वो ट्रिप्लिंग करते वे लजर आ रहे थे साथी साथ इन्होंने ना तो हेल्मिट पहना था और ना ही इनके पास थे किया गया है साथी साथ हिदायत दी गई है कि ट्रिप्लिंग ना करें जो ट्राफिक मियम है उनको जरूर पालो करें झालो कि झालो करें झालो करें जरूर ना है झाल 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 प्रदेश विधानसभा अध्यक्षतिस वहाना साहरन पर पहुँचे यहाँ वो सरसवा विधानसभा श्यत्र के विधायक रहे निरुभेपाल शर्मा के पिछत्तरवे जन्म जैन्ति सम्हारों को बतोर बुख्यातिती श्वामिल हुए उन्होंने सभापोसम होदी करते में कहा कि कोई व्यक्ति कितना जिया वो परिवार के लिए महतफूर हैं परंतु कैसे जिया वो जन्ता के लिए बेहद महतफूर हैं साथी में निरुभेपाल शर्मा ने समाज को नई दिशा देने का काम किया था आज श्यदे निरुभेपाल शर्मा जो मेरे साथ उक्तरपदिश की विधान सभा में बिढाया करें जिन्होंने समाज सिवा में अपने कीर्थिमान स्थापित किये थे आज उनकी 75 जन जयनती के अफसर पर में आ पड़ता हैं उनका व्यक्तित और उनके जो मेरे सम्मन थे वो एक आत्मिक थे और सभागे से उन सम्मनों को आगे बढ़ाने का काम हमारे प्रिये श्री राग और लखन पाल जी ने किया सारंपूर के थानार सरसावा श्यत्र के सहजापूर फार्टक के पास ट्रेडवे लाइन के नीचे के मित्टी कि सकने से ट्रैक दो फिट तक नीचे बैठ गया आनन्फानन में अमरस्तर से सहरसा जाने वाली ट्रेन को खटना स्थाल से 200 मीटर पहले रोका गया मामला दिन काहूनी की वज़र से बड़ा हाथसा होने से चल गया गुरकपुर में शारदे नवरात को लेकर मुखे मंद्र योगी आदेतनाथ ने मौट के पहले तल पर स्थित शक्ति पीछ में बैदिक मंतर चार के बीच कलश स्थापना कर पथम दिन मा शेल पुत्री के विदी धान से पूझा की पहले दिन कानुस्थान करीब दो घंटे तक चला कलश स्थापना के पहले गुरकनात मंदी परिशन में परंप्रागद भवे कलश दुभायात्रा श्रद्धा भाव से निकारी दे और अब खबर और या जिले से यहां अच्छलदा ठानस्च्रित्र के विसाली गाउं में रहने वाली दसफे के चात्रों निकित के पिताई से हुई मौत के बार आक्रोशित परिजिनों के साथ इस्थानली लोगों ने कॉलेज के बाहर श्रव रखकर जंटर गामा किया उत्राकर महिला सशक्तिकरण और बाल विकास मंत्री रेखारे पौड़ी पौड़ी पहुंचे यहां पहुंचकर उन्होंने अंकिता के परिजिनों से मिलकर परिवार के पती अपनी सम्विना रख थी रेखारे ने कहा कि पुदेश की बेटी को इंसाल जरूर मिलेगा इस केस को और मजबुत बनाने के लिए S.I.T. को इस केस का जिर्मा सौपा गया है जो अपने कारे को बखोवी कर रही है साथी रेकारे ने कहा कि रिजॉर्ट में बुल्डोजर को जिन्भावनाओं के अनरूप चलाया गया है इससे पहले ही पुलिस ने सभी सबूत यहां से जुटा लिये थे कॉंग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष पितम सिंग ने अमत का अंकिता भंडारी के थर पहुँचकर परिजिनों से मुलाकात कर सम्भीदना रख्ट करते हुए परिवार को भरोसा दिलाया है कि उन्हें नयाय सुरूर मिलेगा पितम सिंग ने कहा कि अंकिता का मामला फास्ट्रेक कोट में चलना चाहिए साथ ही अभ्यवत पलकित शर्मा के पिता विनोधारे की भी गिरबतारी होनी चाहिए यह बहुत ही गमगीन है और दिलों को जवजूर देने वाला हत्याकान है और जिन लोगों ने इस हत्याकान को अंजाम देने का काम किया है हास्ट्रेक कोट पर उसकी सुनवाई होनी चाहिए और जो दूशी है निश्चितुप से हम नयव्यस्ता पर पूरा विश्वास सरकते होगे कि ज़रूर कहना चाहेंगे कि ऐसे लोगों को ऐसे दरिंदों को हासे की सजा मिलनी चाहिए परिवार को भी और हमको भी ये संसे है कि भई जो अभ्यूक्त है जो प्रिजोर्ट का मालिक है उनके प्रभावशाली है राज्य सरकार ने धान खरीद नीती ज़ारी कर दी है खरीद को पूरी तरह ऑनलाइन करते हुए दो सर्न नालवे तोल केंद्र बना कर कालावशारी रोखने के जबरदस पावे की गए जिस पर पुर्वदर्जा, राजमत्री और प्रवक्ता उत्राखन कॉंगर्स दॉक्रर गड़ेश उपार थ्याई ने कहा है जिसमें बहुत सिखामिया, हमारा सपष्ट कहना है जब भी कुई किसान क्राई केंद्र में अपना धान लेकर जाता है जो रिवादा के बंचे किसान कितने तबाह हो चुका और किसानों के प्रतिकोंचल एकल की लागत भी बहुत कमाईगी तो हम यह चाहते हैं किसानों को धान तोडने के तहत किसी भी मौसपसर का बहाना वहां के करमेशारे निखियाए ज़कार को मैं इस धानक नाचीये मेरे और इसे के साथ फिलाल कबरों में इतना हिया बने रहे हैं नियूस वाल इंटिया के साथ